हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको boatneck में कितना तीरा रखना है वो बताने वाला हूँ। और सबसे मेन चीज़ दोस्तों, इसके अंदर जो ऑल्ट्रेशन आती है वो सारी चीज़ें मैं इसमें कवर करूँगा। तो ये जो टिप्स होगी आपकी शोल्डर के ऊपर boatneck में, ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी। अगर आप इसे अप्लाई करते हैं अपने कपड़ों में, अपने कस्टमर के कपड़ों में, तो बहुत ही बढ़िया फिनिशिंग के साथ ये बन के आने वाले हैं। तो इसमें मैं आपको बताऊँगा कि तीरे को नाप लेके किस तरीके से आप रखें जिससे कि आपका बहुत ही प्यारा बन के आएगा। अच्छा, सबसे मेन चीज़ इसके अंदर कमी क्या आती है पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। दोस्तों आपने देखा होगा किसी किसी के तीरे जो होते हैं, जैसे अब मेरा ये टी शर्ट पहना हूँ, तीरा अक्सर मेरा यहाँ पर है लेकिन नीचे गिर रहा है, ठीक है। ये गिर क्यों जाता है? किसी किसी के पहले तो सही होते हैं, बाद में गिर जाते हैं। कपड़ा पहले होता है हल्का, वॉश करने का कॉटन का वो लटक जाता है, लटकता है तो दोस्तों इस तरीके की झोल बन जाती है। तो होता क्या है कि हम जब भी तीरे को कटिंग करते हैं तो हमें एक तो परफेक्ट नाप लेना है इसके अंदर, और कितना कम करना है इसके अंदर ये मैं आपको समझाने वाला हूँ। क्योंकि अभी तो मैंने काफ़ी वीडियो में ये समझाया आपको कि आप इसे कॉलर वाले के हिसाब से कटिंग कर लिया करो, उसमें होता क्या है यही प्रॉब्लम आती है। और जब ये हिस्सा आपका देखिए डाउन जाएगा तो ये हिस्सा यहाँ पे झोल पड़ेगा, झोल पड़ेगा तो ये जैसे कि ये हिस्सा लूज हुआ तो आपका यहाँ से गला उठेगा इस तरीके से। तो ये जब उठता है तो हमारा इस चीज़ को हम जब ऐसे खींचेंगे तो ये हिस्सा हमारा तन जाएगा और बहुत अच्छी फिनिशिंग बैठेगी। पूरी टिप मैं आपको बताता हूँ डमी पे नाप लेके। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको मेजरमेंट लेने का तरीका बता रहा हूँ शोल्डर का, क्योंकि सबसे मेन इसके अंदर वही है। अब देखिए दोस्तों, ये हिस्सा जो है आपका, ठीक है, ये तीरे का हिस्सा होता है। तो आपका देखिए यहाँ पे बाजू वाला हिस्सा होता है और आपका इधर वाली साइड में बाजू का हिस्सा होता है। बस आपको ऐसे रखना है, इंची टेप को यहाँ पे रखना है और इसको नापना है तीरे को आपको। तो ये तीरा जो आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है आपका पंद्रह इंच, पंद्रह इंच तीरा है आपका। तो boatneck में कितना तीरा रखेंगे, यही टिप है। तो चलिए हम आपको सिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर चाहे ब्लाउज हो चाहे वो आपकी कमीज हो, मैंने एक निशान लगा दिया। आपको सिर्फ जो समझाऊंगा मैं तीरे के ऊपर समझाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक अंदाजे से आर्म और लेंथ का निशान साढ़े सात पे लगा दिया है। अब यहाँ पे तीरा है हमारा पंद्रह, और दोस्तों पंद्रह के हिसाब से मैंने यहाँ साइज़ भी रख दिया। तकरीबन ये नाप कितना है देखिए, ये आ रहा है आपका साढ़े उन्नीस, यानी कि उनतालीस इंच का मैंने यहाँ पे नाप रख दिया चेस्ट का। उनतालीस का हाफ जो होगा वो होगा दोस्तों आपका साढ़े उन्नीस, ठीक है। तो यहाँ पे तीरा साढ़े उन्नीस में बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। अब आपको boatneck बनाना है तो किस तरीके से बनाएंगे इसको आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पे देखिए तीरा हमारा पंद्रह है, तो आपको यहाँ पे पंद्रह का ही हाफ लेके जितना तीरा है यहाँ पे निशान लगा देना है साढ़े सात पे, ध्यान से देखना। अब दोस्तों ये निशान लगाने के बाद इंची टेप ऐसे लेना है और तीरे का हाफ ऐसे करके पंद्रह का आपको हाफ साढ़े सात यहाँ पे निशान लगा देना है, ठीक है। और इससे आपको सवा इंच कम करके यहाँ पे एक निशान लगाना है। ये निशान सवा इंच कम करना जो मैं आपको बता रहा हूँ। जब इसे आप यहाँ पे इस तरीके से नापेंगे तो सवा छः हो गया, ये हो गया दोस्तों आपका फ्रंट, ठीक है। ये निशान आपको ध्यान से लगा लेना है। अब आपको मैं जो निशान लगा के दिखा रहा हूँ तो इन दोनों निशानों को मिलाना है ऊपर वाले निशान से।
इस तरीके से मिलाएंगे, इस वाले को हम मिलाएंगे इस तरीके से, लेकिन यहाँ पे हम करेंगे कंधी को डाउन, ये साथ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बारी आती है दोस्तों, हम तीरे की कंधी को हम कित मतलब कितना जो है यहाँ पे हम boatneck रखेंगे। तो इस साइज़ में आप यहाँ पर पाँच इंच का ब्रॉड रख लो। लंबाई में दोस्तों इसको आप चार इंच कर लीजिए। चार इंच करने के बाद यहाँ पे boatneck की आप यहाँ पे शेप बना लीजिए। मैं ऐसे अंदाजे से निशान लगा देता हूँ, ठीक है। ये लगाने के बाद अब यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे पौना इंच आपको कंधी डाउन करना है, तो इंची टेप से नाप लें, मैं अंदाजे से पौना इंच कंधी डाउन कर दे रहा हूँ। अच्छा दोस्तों, जब मैं ये डाउन करता हूँ इस तरीके से, तो कभी-कभी मेरे यहाँ पे जो है एक शिकायत होती है कि ये कंधी उठती है, तो मैं क्या करता हूँ, हमेशा यहाँ कंधी वाली साइड से पौना इंच दबाता हूँ, कंधी को यहाँ से दबाता हूँ आधा इंच। तो यहाँ पे हमारी कंधी कुछ इस तरीके से दबती है। तो यहाँ पे जो फालतू मार्जिन यहाँ पे हमारा क्रिएट होता है, इसको मैं काट के बाकी ओवरलॉक कर लेता हूँ। तो मेरे जो भी कटिंग मैं आपको अभी तक सिखाई है, कोई भी वीडियो देखोगे उसमें ये चीज़ अप्लाई कर लेना, चाहे boatneck वाला हो चाहे गले वाला हो, तो आपकी कभी भी कोई कमी नहीं आएगी, ठीक है। ये मैंने आपको समझा दिया। अब दोस्तों ये जो निशान हमारा लगा है पौना इंच डाउन करके ये वाला, इस निशान को हम फ्रंट वाले निशान से लेंगे और इस तरीके से लगा देंगे। अब ये लगा दिया। अब यहाँ पे दोस्तों हम लगा लेंगे अपना बैक वाला निशान, जो कि आपको इस तरीके से लेके इस जगह पे आधा पौना इंच कम करके लगा लेना है। फिर यहाँ से तकरीबन आपको डेढ़ इंच कम करके यहाँ पे लगा लेना है और यहाँ से आपको यहाँ से नापना ही आ रहा है सात, सात का आधा हो गया दोस्तों आपका साढ़े तीन। यहाँ से दोस्तों आपको इस तरीके से इस तरीके से घुमाना है और यहाँ पे मिला देना है, ठीक है। इस तरीके से मिला लो, नहीं तो एक काम और कर सकते हो, ज़्यादा आप यहाँ पर इसको नीचे से भी डाउन कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है, ऐसे कर लो। अब मैं आपको ये कटिंग करके एक बार दिखा देता हूँ, ध्यान से देखें। सबसे पहले हम यहाँ पे बैक ही कटिंग करेंगे। अभी हमने बैक कटिंग कर दी, अब मैं इसी में फ्रंट कटिंग भी कर देता हूँ दोस्तों, ठीक है, क्योंकि बैक कटिंग तो हमने कर दिया, अब यहाँ फ्रंट भी मैं कटिंग कर लेता हूँ, बाकी मैं यहाँ पे सब हटा देता हूँ। ये मैंने आपको चाहे ब्लाउज हो चाहे आपका सूट हो, दोनों चीज़ों में अप्लाई कर सकते हो। अब देख रहे हो आप यहाँ पे एक नोक बन रही है, तो ये चीज़ मैंने आपको समझाई है, वो आप ज़रूर कर लेना, कभी कंधी में कोई जो है आपकी अल्ट्रेशन नहीं आएगी। अब मैं यहाँ पे इसका फ्रंट भी कटिंग कर लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए, मैं यहाँ पे इसका फ्रंट कटिंग कर रहा हूँ, तो आप सेंटर में ना लेके जो मैं ये तरीका कर रहा हूँ ये भी अप्लाई कर लो, कोई दिक्कत नहीं है इससे। ये देखिए दोस्तों, ये आपका बढ़िया तरीके से फ्रंट कटिंग हो गया। अब जो मैंने यहाँ पे सवा इंच कम करके बताया ना दोस्तों, इससे होगा क्या, ये देखिए यहाँ पे ये ऐसा जो झोल पड़ता है ना, ये नहीं पड़ेगा, ये ऐसे तन के रहेगा, और ये जब तन के रहेगा तो आपका boatneck बहुत बढ़िया बैठेगा। ये तो हो गया boatneck का आपका यहाँ वाले हिस्से की टिप। अब जो कंधी की टिप है उस चीज़ को देखिए, अब दोस्तों पंद्रह का जो हाफ है मैंने यहाँ पर इस तरीके से रख दिया साढ़े सात। अब यहाँ पे आपका थ्री सूत यानी कि आपका आधा इंच से एक सूत कम आपका ये दबाव होगा। आपका तीरा यहाँ पे कितना बचा दोस्तों, सात इंच। लेकिन ये जो इतना डीप कटेगा ना, ये हल्का सा आपका फैलेगा, ये आपका वहीं पे बैठेगा जहाँ पे आपका तीरा है। तो इसके अंदर आप ये चीज़ कर लीजिए, बहुत ही बढ़िया आपका boatneck बैठेगा, कभी भी वो कमी नहीं आएगी जो मेरी इस टी शर्ट में आ रही है, कंधी से डाउन हो रही है, ठीक है। लेकिन किसी किसी के नापने में गड़बड़ होने की वजह से अगर ये प्रॉब्लम आ जाती है तो वो एक काम और कर सकता है। यहाँ पे जो हमने तीरा साढ़े सात रखा है दोस्तों, आप इसको टोटल में पंद्रह इंच का तीरा है, इसमें एक इंच कम कर लो चौदह, चौदह का हाफ आप सात इंच से भी कटिंग कर सकते हो अगर किसी के ये प्रॉब्लम होती है। वरना मैं आपको कहूँगा जितना तीरा आप नाप रहे हो उतने से ही कटिंग कर दो। पहले की कटिंग क्या होती थी, उसमें मैं जितना नाप होता था उसमें आधा इंच प्लस करके बाजू का मार्जिन ऐड करा के पौने आठ इंच से कटिंग करवाता। लेकिन आप इसे साढ़े सात से कटिंग करो, क्योंकि हम भी वक्त के साथ साथ नई नई चीज़ें सीखते रहते हैं और आप लोगों को भी सिखाते रहते हैं। तो दोस्तों ये टिप आप फॉलो करना, इसे आजमाना और आपके boatneck कैसे बने ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपकी कुछ कमी आए तो वो भी लिखना, अगर आपका अच्छा बना है वो भी लिखना। अगर कमी आती है तो हम उसे वही कमी को सुधार के आपको अगली वीडियो में समझा देंगे कि कैसे आप उसे ठीक कर सकते हैं। अच्छा बनता है तो दोस्तों आपके कमेंट से काफ़ी लोगों को फ़ायदा होगा और वो भी ये चीज़ अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.